बिग बी पहुचे हैं अपनी फिल्म आरक्षन की पब्लिसिटी करने एक रियालिटी शो में यहाँ पर बिग बी अकेले ही दिखे मीडिया से इंटराक्ट करते हुए शायद उन्हें अपनी फिल्म की कास्ट का पूरा सहारा नहीं मिल रहा कहीं इसलिए तो नहीं लड़ खडा रहे हैं बिग बी के कदम जी हाँ अमिताब बच्चन सीधी चाल नहीं चल पा रहे हैं मगर इसका कारण आरक्षन की बाफी कास्ट का यहां ना होना नहीं है बल्कि यह है किया मिताब बच्चन इस र्यालिटी शोर की शूटिंग करते बफ गिर गए और लगता है उन्हें लग गई चोटी सी चोट टांगों पर बैसे इसके बारे में बिग बी ने एक सोचल नेट्वरकिंग साइट पर कुछ ऐसा लिखा इस इवेंट की दूसरी जूसी गॉसिप के बारे में जानने की सदी के महानायक को लखनाव यूनिवरसिटी में नहीं किया गया अलाव उनकी फिल्म आरक्षन पर लेक्चर देने के लिए लेकिन अब अमिट जी का कहना है कि वो लखनाव जाकर आरक्षन पर लेक्चर जरूर देंगे बट किसी दूसरे इंस्टिटीट में जाकर यहां अमिट जी ने बताया कि प्रकाश जाते हैं कि अलग अलग यूनिवरसिटी में उनकी फिल्म को क्रमोट किया जाए और इस पर प्रकाश जी हा का मन था कि लखनाव यूनिवरसिटी में अमिटाब बच्चन का एक स्पेशल लेक्चर रखा जाए वैल जब लखनाव यूनिवरसिटी ने इस लेक्चर के लिए मना किया तो इसके रीजन्स सेक्योरिटी की कमी होना बताया गया लेकिन स्टॉर्स बताते हैं कि इसकी वज़ा यूपी में रेजरवेशन्स को लेकर चल रही पॉलिटिक्स है खबरों की माने तो यूपी की पॉलिटिकल पार्टी नहीं चाती भी क्या मिताब बच्चन लखनाओ आएं और रेजरवेशन पर किसी भी तरह का लेक्चर दे कर एक नई कॉंट्रवर्सी खड़ी करें लेकिन बच्चन साब और प्रकाश ज्याब ही कम नहीं हैं उन्हें जब यूनिवर्सिटी से परमिशन नहीं मिली तो उन्होंने लखनाओ के दूसरे इंसिट्यूट में लेक्चर देने का मन बना लिया है वहीं पर एक और संस्था है उसी और कॉलिज में हम जा रहे हैं ये इसके बारे में जानकारी काश जाप रिदक्शन से ही अधाब है कि लेकिन हम लोग जा रहे हैं वहल अमिट जी लेक्चर देने के लिए तयार है अब ऐसे में डर है कि विग बी का ये लेक्चर लखनाओ की राजनीती के गलियारों में कोई नई कॉंट्रिवर्सी ना खड़ी कर दे और रही बात उनके इस इंजर्ड लेक्टी तो वी कि जिस से प्लीज दो वाच ये स्टेप्स नेक्स ताम अस्टर बाच्छन वाचितनों सेंग जूम मुंबरी